नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज से हम लोग एक नए practice set की शुरुआत करने वाले हैं, जो कि आपका होगा बिहार दरोगा फ्री और Enforcement sub inspector daroga pre के लिए, जो कि practice set नंबर वन होगा। जो कि दोस्तों हमें प्लेटफॉर्म का न्यू बुक आया हुआ है वॉल्यूम टू, हम इससे कराने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं और इसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे लाइक भी कर दें और दोस्तों में भी शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का practice set. आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, सिंधु सभ्यता संबंधित है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आद्य ऐतिहासिक युग से। सिंधु सभ्यता आद्य ऐतिहासिक युग से संबंधित है। सिंधु सभ्यता के लोग लिपि का प्रयोग करते थे, लेकिन आज तक पढ़ा नहीं जा सका है, इस कारण आद्य ऐतिहासिक युग के अंतर्गत रखा जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो, किसने कहा है कि राजनीतिक कानूनी तौर पर यह स्पष्ट करती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरस्तु। अरस्तु ने अरस्तु जो था यह आपको यूनानी दार्शनिक था और इनके गुरु का नाम प्लेटो था। अरस्तु ने अपने ग्रंथ का नाम पॉलिटिक्स रखा था, जो कि यूनानी शब्द पॉलिस से बना और जिसका अर्थ नगर राज्य होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको कह रहा है कि भारतीय संविधान नागरिकों को कितने प्रकार के मौलिक अधिकार प्रदान करता है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छह प्रकार के आपको मौलिक अधिकार प्रदान करता है। और भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार को संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है और यह संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में आपको कह रहा है कि रिंग वैद ऋग वैदिक के प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का संबंध किस देवता से है, यह आपको बताना है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको सावित्री से संबंधित है। सावित्री जो है वह प्राणदायी देवी माना गया है सावित्री को। सावित्री की स्तुति में गायत्री मंत्र की रचना किए थे आपको विश्वामित्र के द्वारा किया गया था। और ऋग्वेद में आपको तीसरा मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। और ऋग्वेद का सबसे महत्वपूर्ण देवता जो थे वह आपको इंद्र थे। और आपको सोम जो दिया हुआ है यह सोम देवता ऋग्वेद के नौवें मंडल में है। और ऋग्वेद में आपको सरस्वती नदी को सबसे पवित्र नदी माना गया है। यानी कि ऋग्वेद से कुछ जितने इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन थे हम आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको कह रहा है कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार के सूची सूची से कब हटाया गया? फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हटाया गया था। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा करके अनुच्छेद 300 के क के अंतर्गत इसे कानूनी अधिकार या विधिक अधिकार के रूप में रखा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको कह रहा है कि झेलम नदी के किनारे प्रसिद्ध वितस्ता का युद्ध किन किन शासकों के बीच लड़ा गया? तो छह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोरस एवं सिकंदर के बीच आपको लड़ा गया था झेलम नदी के किनारे वितस्ता का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सात, कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने राज्य के अरावली क्षेत्र में ग्रीन कवर को बेहतर बनाने हेतु एरियल सीटिंग तकनीक को नियोजित किया है? सात का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Haryana. Next देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि कुशीनगर उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको देवरिया में स्थित है। कुशीनगर उत्तर प्रदेश के देवरिया जिला में स्थित है और कुशीनगर में बुद्ध को महापरिनिर्वाण चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था और महात्मा बुद्ध के जीवन का अंतिम पड़ाव कुशीनगर है, जहां उनकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि भारत का संविधान डैश से लागू हुआ था। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया तथा उसी दिन इसे अंगीकृत कर लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस में आपको कह रहा है कि अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त लिपि भाषा में कौन असत्य है, यह आपको बताना है। दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संस्कृत जो है यह आपका असत्य है। अशोक का अभिलेख की भाषा ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और अरामाइक है। ग्रीक एवं अरामाइक लिपि का अभिलेख जो है आपको अफगानिस्तान में प्राप्त होता है, ग्रीक और अरामाइक। और खरोष्टी लिपि का अभिलेख जो है वह उत्तर पश्चिम पाकिस्तान से प्राप्त हुआ है और ब्राह्मी लिपि का उल्लेख शेष भारत से हुआ है। और अशोक के अभिलेख पढ़ने में सबसे पहली सफलता जेम्स प्रिंसेप को अठारह सौ सैंतीस ईस्वी को प्राप्त हुई थी। जितना भी क्वेश्चन था इसे हम आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कह रहा है कि प्राचीन भारत का महान व्याकरण लेख, लेखक पतंजलि किसका समकालीन था? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह पुष्यमित्र शुंग का आपका समकालीन था। आपको प्राचीन भारत का महान काव्य के लेखक पतंजलि जो थे वो आपको पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। नेक्स्ट देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर बारह में आपको सूची वन से सूची टू को मिलान करना है। इसमें ग्रंथकार दिया हुआ है और मूल ग्रंथ दिया हुआ है। बारह का राइट आंसर आप लोग करना है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वराहमिहिर जो थे आपका बृहद संहिता उनका मूल ग्रंथ था। उसके बाद विशाखदत्त, विक्रमार्क देव चरित्र, उसके बाद आपका शूद्रक जो हो जाएंगे वह मृच्छकटिकम और विलहंजन हो जाएंगे आपको, यानी कि माफ़ कीजिएगा, यानी कि आपको विशाख दत्त जो थे, यानी कि विशाख दत्त हो जाएगा इसका। फिर से हम आपको बता देते हैं, बारह का बी हो जाएगा, यानी कि बड़ा मिहिर जो हो जाएंगे आपको एक का तीन हो जाएगा, उसके बाद बी का हो जाएगा चार, यानी कि देवी चंद्रगुप्त, उसके बाद शूद्रक यानी कि तीन का हो जाएगा दो, मृच्छकटिकम और बिलहंजन हो जाएगा, यह आपको हो जाएंगे विक्रमांक देव चरित्र, यानी कि बारह का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह में भी आपको सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। आग मध्य इसमें दे रहा है आपको कि आद्य मध्ययुगीन भारत के शासक राजवंशों के साथ उनकी राजधानियों का मेल करना है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्रतिहार वंश का जो राजधानी था वह आपको कन्नौज हो जाएगा। उसके बाद चंदेल का राजधानी खजुराहो, परमार की राजधानी धारानगरी और सोलंकी की राजधानी अहिलवार में था, यानी कि तेरह का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, मैथ का क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हम बता देते हैं। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आठ मिनट। दोस्तों सिलेबस के अनुसार आपको पाँच गो मैथ का क्वेश्चन रह भी सकता है और नहीं भी रह सकता है, क्योंकि आपको 2019 में जो पीटी का एग्जाम हुआ था उसमें पाँच मैथ का क्वेश्चन पूछा हुआ था, इसीलिए आपको पाँच का मैथ क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कह रहा है कि प्रशासन के क्षेत्र में निम्न में से कौन सी इल्तुतमिश की देन है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपरोक्त सभी। इक्तादारी व्यवस्था, मुद्रा प्रणाली और सैन्य संगठन, ये सभी जो है आपका इल्तुतमिश की प्रशासन के क्षेत्र में इल्तुतमिश की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह में कह रहा है कि कृष्णदेव राय ने अमुक्त मल्याद नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किस भाषा में की। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको तेलुगु भाषा में की। कृष्णदेव राय ने अमुक्त मल्याद नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना तेलुगु भाषा में की और कृष्णदेव राय संस्कृत में जामवंती कल्याणम की रचना की। किसकी? तो जामवंती कल्याणम। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रामानंद ने। नेक्स्ट देख लेते हैं अठारह में कह रहा है कि अकबर के शासनकाल में महाभारत की फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? तो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रज्मनामा। आपको रज्मनामा का अर्थ है युद्ध का पुस्तक। महाभारत का अनुवाद फारसी भाषा में करने वाले बदायूनी नकीब खां तथा अब्दुल कदार बदायूनी और शेख सुल्तान आदि थे। और पंचतंत्र जो है, पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद अबुल फजल ने अनवरी सदात नाम से किया था तथा मौलाना हुसैन फैज ने यारे दानिश नाम से किया था। और अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, अकबर के काल को। जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था हम आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कह रहा है कि संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ था? उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। संविधान की संकल्पना सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था और विश्व का प्रथम संविधान संकल्पना अमेरिका में सत्रह सौ सतासी ईस्वी में बनाया गया गया जो कि फिलाडेल्फिया घोषणा के साथ हुआ था। और अमेरिका का संविधान विश्व का सबसे छोटा संविधान है, इसमें केवल सात अनुच्छेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक था। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हैदराबाद का निजाम। सहायक संधि को हैदराबाद के निजाम ने सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में स्वीकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में कह रहा है कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना ने अपने किस सेनानायक के नेतृत्व में मीर कासिम की संयुक्त सेना को पराजित किया। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हेक्टर मुनरो। बक्सर के युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि द्वारा 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार अंग्रेज को प्राप्त हुआ। और बक्सर का युद्ध जो हुआ था आपको सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अंग्रेजों और मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम के बीच हुआ था। और बक्सर के युद्ध में अंग्रेज सेनापति जो थे आपको हेक्टर मुनरो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाईस में कह रहा है कि ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की? बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रूस ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस में कह रहा है कि नासा ने किस संस्था के साथ मिलकर मार्च 2020 प्रेजर्व प्रेजर्वनेंस रोवर मिशन का शुभारंभ किया? तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि U L A. Next question देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 24 में आपको सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, घटना दिया हुआ है और उसका परिणाम दिया हुआ है। तो 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मार्ले मिंटो सुधार जो था आपको सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र, मार्ले मिंटो सुधार आपको उन्नीस सौ नौ, नौ, उन्नीस सौ नौ के अधिनियम को कहा जाता है मार्ले मिंटो सुधार। उसके बाद आपको साइमन कमीशन यानी कि देशव्यापी आंदोलन, उसके बाद चौरी चौरा घटना यानी कि दो तीन का दो हो जाएगा असहयोग आंदोलन का वापस लिया जाना, उसके बाद दांडी मार्च यानी कि आपका नमक का अवैध निर्माण, यानी कि 24 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में आपको कह रहा है कि किसने कहा था कि दरो दीवार पे हसरत की नज़र करते हैं, खुश रहो अहले वतन हम तो सफ़र करते हैं, यानी कि 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वाजिद अली शाह ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 में आपको वायसराय इरविन द्वारा गांधी जी द्वारा प्रस्तुत 11 सूत्री मांग पत्र पर कोई विचार न करने की स्थिति में नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई। 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 6 अप्रैल 1930 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 में कह रहा है कि चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है। 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लगभग 27.3 दिन में। नेक्स्ट देख लेते हैं। 28 में कह रहा है कि यदि एक कार अपनी आरंभिक स्थिति में 20 सेकेंड, यानी कि आपको इसमें बताना है दूरी, यानी कि आपका ये मैथ का भी हो जाएगा, नहीं तो ये न्यूमेरिकल भी हो सकता है। तो 28 का राइट आंसर हम बता देते हैं, पढ़ देते हैं इसको। यदि एक कार अपनी प्रारंभिक स्थिति से 20 सेकंड में 144 किलोमीटर प्रति आवर की गति तक समान रूप से त्वरित होती है तो यह कितनी दूरी तय करेगी। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 800 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 29 में कह रहा है कि रिलायंस पावर और जापानी ऊर्जा प्रमुख JERA ने किस देश में अपनी नई गैस आधारित थर्मल पावर उत्पादन परियोजना के लिए एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 में दे रहा है कि नीचे दिए गए आरेखों के आधार पर लघु या निम्न ज्वार आरेख को पहचान करना है। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। आपको ज्वार उठने के लिए अपेक्षित सौर एवं चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात ग्यारह अनुपात ग्यारह अनुपात आपको पाँच का है। और चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दुगुना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आपको सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। छोटा कर देते हैं। थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्षोभ मंडल जो है आपका समान ताप पतन दर, उसके बाद समताप मंडल जो हो जाएगा आपको वायु की क्षैतिज धारा का प्रवाह, उसके बाद ओजोन मंडल जो हो जाएगा आपको यानी कि पराबैंगनी किरणों का अवशोषण, और आयन मंडल हो जाएगा विद्युत चुंबकीय किरणों का परावर्तन, यानी कि आपको थर्टी वन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में कह रहा है आपको कि निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्गन जो है यह ग्रीन हाउस गैस नहीं है। आर्गन प्रकृति में वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस है और आर्गन का उपयोग विद्युत बल्बों में भरने में किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में आपको कह रहा है कि किस राज्य सरकार ने राज्य में अमेजन वेब सेवा के सहयोग से उगमी-, उद्यमशीलता और डिजिटल गवर्नेंस को बढ़ावा देने हेतु समझौता किया है। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में कह रहा है कि पांचवें अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव का आयोजन किस शहर में किया गया था। चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली में किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कह रहा है कि भूपर्पटी का वह खंड जो अपनी स्थिति में ही रहा हो जबकि इसके चारों ओर की जमीन बैठ गई हो कहा जाता है। पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उस इसको होर्स्ट कहा जाता है। दो समान दरारों में दो समान दरारों के मध्यवर्ती भाग के ऊपर उठ जाने के परिणाम स्वरूप मेज की भांति सपाट तथा तीव्र ढाल वाले ब्लॉक पर्वत का निर्माण हो जाता है। इन्हें ही हम लोग होर्स्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी शीत समुद्री धारा है। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हम्बोल्ट धारा जो है आपको शीत समुद्री धारा है। नेक्स्ट देख लेते हैं। सैंतीस में कह रहा है कि न्यूजीलैंड की राजधानी है। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वेलिंगटन जो है आपको न्यूजीलैंड की राजधानी है और न्यूजीलैंड की मुद्रा का नाम डॉलर है। और हैमिल्टन बरमूडा की राजधानी जो है आपका हैमिल्टन है तथा इसका उसका भी मुद्रा आपको डॉलर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 38 में कह रहा है कि वेस्टइंडीज इंग्लैंड के मध्य तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला में किन दो खिलाड़ियों को संयुक्त रूप में प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Stuart Broad और रोस्टन चेस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस में आपको सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, जिसमें स्थान दिया हुआ है और राज्य दिया हुआ है। तो उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्रीहरिकोटा जो है आपको आंध्र प्रदेश में है। उसके बाद थुम्बा जो है यह आपको केरल में है, हासन जो है यह आपको कर्नाटक में है और चांदीपुर जो है वह आपको उड़ीसा में है। यानी कि उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस में कह रहा है कि नंदा देवी चोटी, नंदा देवी चोटी, यानी कि चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह कुमाऊं हिमालय का भाग है। नेक्स्ट देख लेते हैं। इकतालीस में मैथ दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सी नदी हिमालय से नहीं निकलती है। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नर्मदा जो नदी है यह आपको हिमालय से नहीं निकलती है। आपको ऑप्शन ए में जो दे रहा है ब्यास नदी, ब्यास नदी का उद्गम रोहतांग दर्रे के समीप समुद्र से तैंतालीस सौ तीस मीटर की ऊंचाई से होती है। उसके बाद आपको ऑप्शन डी में दे रहा है यमुना, तो यमुना का उद्गम स्थल बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमानी से होता है। और आपका यह ऑप्शन सी में जो अंश नर्मदा दे रहा है, तो नर्मदा, नर्मदा विंध्याचल पर्वत श्रेणी के अमरकंटक से निकलती है। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 में कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा नहीं होती है। तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 में कह रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंदन जो जम्मू कश्मीर दे रहा है आपका सही नहीं है, चंदन कर्नाटक और तमिलनाडु में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 में कह रहा है कि 200 सेंटीमीटर की वार्षिक वर्षा और 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कौन सी फसल के लिए आदर्श जलवायु है। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह चाय के लिए आपको सबसे उपयुक्त जलवायु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर छियालीस में आपको कह रहा है कि एन बी ए जी लीग के साथ पेशेवर करार करने वाले पहले एन बी ए अकादमी इंडिया के ग्रेजुएट कौन हैं? छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रिंसिपल सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में कह रहा है कि रावी नदी पर जो योजना क्रियान्वित की गई है उसे सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि थीन बांध योजना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में कह रहा है कि दिए गए बंदरगाहों में कौन सा बंदरगाह कुद्रेमुख लौह अयस्क का निर्यात करता है? अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि न्यू मंगलोर बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 में आपको कह रहा है कि श्री हरिकोटा स्थित है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 में आपको हवाई अड्डा दिया हुआ है और अवस्थित अवस्थित दिया हुआ है, यानी कि सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। 50 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मीना मीनाम्बकम मीनाम्बकम जो हवाई अड्डा है यह आपका यानी कि चेन्नई में है। उसके बाद सांता क्रूज हवाई अड्डा जो है वो आपका मुंबई में है। उसके बाद इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है वो आपको यानी कि नई दिल्ली में है। और आपको दमदम हवाई अड्डा जो है वह आपको कोलकाता में है। और राजा सांसी राजा सांसी हवाई अड्डा जो है वो आपका अमृतसर में है, यानी कि 50 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में कह रहा है कि शेर शाह सूरी द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रंक रोड पहले कोलकाता को जोड़ता था। इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पेशावर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में कह रहा है कि गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह न्यास धारिता के सिद्धांत पर आधारित थी। और गांधी जी के आदर्श पर अनु गांधी जी के आदर्श पर अनुच्छेद 40 में पंचायती राज व्यवस्था का गठन से है, अनुच्छेद 40। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 में कह रहा है कि सभी राज्यों को किस अवधि तक one nation one ration card के तहत कवर किया जाएगा? तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 31 मार्च 2021 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चौवन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020-21 लॉन्च किया है? चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 में कह रहा है कि नॉर्दर्न रेलवे ने चावल और दालों की ढुलाई करने वाली पहली व्यापार माला एक्सप्रेस ट्रेन चलाई जो जीरानिया तक जाएगी। जीरानिया किस राज्य में स्थित है? पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह त्रिपुरा राज्य में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 56 में कह रहा है कि भारतीय मुद्रा रुपया की आधिकारिक विनिमय दर संबंधित है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। नेक्स्ट देख लेते हैं। 57 में कह रहा है कि एलाइट एक्सीलेंस अवार्ड 2020 किसके द्वारा दिया गया? संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एलाइट्स टेक्नो मीडिया के द्वारा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 में आपको कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक भारत में मुद्रा आपूर्ति को M one, M two, M three और एम फोर में बांटता है। एम वन के अंतर्गत निम्न में से कौन आते हैं? अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक, दो और तीन, यानी कि करेंसी नोट और सिक्के, बैंक की मांग जमाएं और आपका रिजर्व बैंक की अन जमाएं आपको एम वन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 में कह रहा है कि विश्व संस्कृत दिवस 2020 किस तिथि को मनाया गया? उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 3 अगस्त को। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 में आपको मैथ दिया हुआ है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। इकसठ में आपको कह रहा है कि संघ यानी कि केंद्र द्वारा वसूल किए गए निम्नलिखित करों में से वह कर कौन सा है जिसे राज्यों को नहीं सौंपा जा सकता है? इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि माल प्रेषण पर कर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 62 में कह रहा है कि बजट घाटे से तात्पर्य है। बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वित्तीय घाटे में से ब्याज का भुगतान घटाने पर जो है ये आपको बजट घाटे से तात्पर्य, option D is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 में कह रहा है कि ओला द्वारा शुरू किए गए ओला कॉरपोरेट उद्यम गतिशीलता समाधान में कौन सा देश शामिल नहीं है? 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राष्ट्र जो है इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 में कह रहा है कि किस मंत्रालय ने भारत सरकार के डिजिटल इंडिया पहल के तहत एक नॉलेज रिसोर्स सेंटर नेटवर्क यानी कि केआरसी नेट लॉन्च किया है? चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भूविज्ञान मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 65 में कह रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं। 66 में कह रहा है कि एनपीके का संपूर्ण देश के लिए आदर्श अनुपात क्या है? छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार अनुपात दो अनुपात एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 67 में आपको कह रहा है कि बिहार बंगाल से कब अलग हुआ? सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1912 में अलग हुआ। बिहार को बंगाल से अलग करने की घोषणा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 में आपको कह रहा है कि राष्ट्रीय चिन्ह में सिंहों की संख्या कितनी है? अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चार। सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के शीर्ष की अनुकृति को भारत ने राज्य चिन्ह के रूप में स्वीकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 69, 69 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश महात्मा गांधी को याद करने हेतु एक सिक्का बनाने पर विचार कर रहा है? उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ग्रेट ब्रिटेन। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर में कह रहा है कि मूल अधिकारों का निम्न में से कौन सा वर्ग अस्पृश्यता की समाप्ति का समाविष्ट करता है? तो सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि समानता का अधिकार। और आपको अनुच्छेद सत्रह के द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 में आपको कह रहा है कि निर्देशक तत्वों के बारे में यह कथन किसका है कि यह एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की इच्छा पर छोड़ दिया गया है। 71 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि केटी शाह। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है कि इस भाग के विरोध में वाद नहीं लाया जा सकता, आपको अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है। और इसी संदर्भ में केटी शाह ने कहा कि यह पूरी तरह राज्यों की इच्छा पर छोड़ दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 72 में आपको कह रहा है कि बिहार में सबसे पुरानी नहर कौन सी है? 72 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सोन नहर। नेक्स्ट देख लेते हैं। 73 में आपको राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं, इसके बारे में बताना है, यानी कि कूट दिया हुआ है और कूट में सही उत्तर का चयन करना है कि इनमें से चारों विकल्प में से कौन सा आपका सही है। 73 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एक, तीन और चार जो है आपका सही है, यानी कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, उसके बाद सभी राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पांडिचेरी सभा पांडिचेरी के सभाओं के निर्वाचित सदस्य, यानी कि तिहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल का उल्लेख है और अनुच्छेद पचपन के अंतर्गत राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया से संबंधित है और राष्ट्रपति के निर्वाचन एकल संक्रमणीय पद्धति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
74 में कह रहा है कि सियासत में सदस्यता नामक पुस्तक के लेखक कौन है? 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि विजय कुमार चौधरी। नेक्स्ट देख लेते हैं। 75 में कह रहा है कि निर्वाचन प्रचार के लिए राष्ट्रपति पद के प्रत्याशियों को कितने दिनों का समय मिलता है? 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो सप्ताह का समय मिलता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। 76 में कह रहा है कि एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो बार। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें। और इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, यानी कि संसद का जो सदन जो है वह वर्ष में दो बार अवश्य होना चाहिए और दो सदन के बीच की अवधि छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 77 में कह रहा है कि भोजपुरी का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 78 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने न्यूटन के पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है? 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ब्रह्मगुप्त ने। ब्रह्मगुप्त जो थे, ब्रह्मगुप्त वह गुप्त काल के महान खगोलविद थे और ब्रह्मगुप्त का ब्रह्म सिद्धांत पुस्तक है और इस पुस्तक में यह लिखा है कि पृथ्वी अपने प्रकृति के कारण सभी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। 79 में कह रहा है कि सरल लोलक का आवर्तकाल दोगुना हो जाएगा यदि 79 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यदि इसकी लंबाई चार गुनी कर दी जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 में कह रहा है कि दो समतल दर्पणों को 90 डिग्री के कोण पर रखा गया है और उनके मध्य एक मोमबत्ती जल रही है, तो दर्पणों में मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब दिखाई देंगे? तो 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि तीन प्रतिबिंब दिखाई देंगे। और इसका फॉर्मूला आपका हो जाता है यानी कि 360 डिग्री बटा आपका थीटा यानी कि थीटा डिग्री और माइनस वन हो जाता है, यानी कि आपका 360 में आप 90 से भाग दीजिएगा तो आपको चार बार में कट जाएगा और माइनस वन कर देना है तो आपका तीन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 में कह रहा है कि जब जब हम कमरे के अंदर बैठे होते हैं तो एक भी हम बाहर के कमरे में बातचीत करने वाले व्यक्तियों को देखते तो नहीं है, परंतु उनकी आवाज़ को अवश्य सुन लेते हैं। इसका कारण ध्वनि का क्या है? हम आपको ऑप्शन देते हैं, आप बताएं।
81 का बताना है कि परावर्तन होगा कि विवर्तन होगा कि व्यतिकरण होगा कि अपवर्तन होगा। बिरासी का 81 का राइट आंसर माफ कीजिएगा, 81 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपको विवर्तन के कारण। जब हम कमरे के अंदर बैठे होते हैं या फिर हम बाहर के कमरे में बातचीत करने वाले व्यक्तियों को देखते तो नहीं, परंतु उनकी आवाज़ को अवश्य सुन लेते हैं, इसका कारण ध्वनि का विवर्तन होता है, यानी कि option B is the right answer. 82, 82 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी प्रकृति चुंबकीय है। बेरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोहा की प्रकृति जो है वो आपका चुंबकीय है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 83 में आपको कह रहा है कि विश्व संस्कृत दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता था। तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि श्रावण पूर्णिमा को मनाया जाता था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 84 में कह रहा है कि मणि केला राव का निधन हो गया, वह क्या थे। चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह राजनीतिज्ञ थे। नेक्स्ट देख लेते हैं 85 में कह रहा है कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में प्रयोग किया जाता है। पचासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अवतल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 86 में कह रहा है कि कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किससे नापी जाती है। छियासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उसको हम लोग बिट्स में नापते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, सूची वन को सूची टू से। 87 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एमीपियर से हम हम लोग मापते हैं विद्युत धारा को, उसके बाद एनिमोमीटर से वायु की गति या चाल, और पायरोमीटर से मापते हैं उच्च ताप, और वोल्टोमीटर से मापते हैं विभवांतर, यानी कि सतासी का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 88 में कह रहा है कि इनमें से कौन कोलाइड नहीं है। अठासी का राइट आंसर हो जाएगा option number C, ice cream जो है आपका कोलाइड नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 89 में आपको कह रहा है कि ऐसे परमाणुओं को जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है कहते हैं। नवासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसे हम लोग समस्थानिक कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं नब्बे में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक का अधिकतम ईंधन मान होता है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का अधिकतम ईंधन मान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 91 में कह रहा है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एन ए ओ एच जो है यह कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 92 में कह रहा है कि कोलाइडी कणों के आकार का निम्न परास है। बानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 10 के पावर माइनस पाँच से 10 के पावर माइनस सात सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93 में कह रहा है कि हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका वहन 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्त्रियां करती है और जो प्रकट पुरुषों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 में कह रहा है कि दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टेस मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में लुप्त हो जाते हैं। 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 5 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 95, 95 में आपको कह रहा है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज की कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं। 95 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि जल अपघटन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 96 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने ऑनलाइन शिक्षा के लिए ई ज्ञान मित्र मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि दादर नागर हवेली और दमन और दीव, यानी कि 96 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। 97 में आपको कह रहा है कि गुयाना के राष्ट्रपति के रूप में इरफान अली ने शपथ ली है। गुयाना की राजधानी कहाँ है? गुयाना की राजधानी पूछ रहा है। आइए हमको बता देते हैं। इसमें से बताना है आपको कि इसमें से गुयाना की राजधानी कौन सा होगा, यानी कि 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जॉर्ज टाउन जो है ये आपको गुयाना की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 98 मैथ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 99, 99 में आपको कह रहा है कि मूलतः रामायण किस भाषा में लिखी गई है। 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह संस्कृत भाषा में लिखी गई है। और यह वाल्मीकि जो थे भारत के आदि कवि कहलाते हैं और इन्हीं के द्वारा रामायण लिखी गई है महर्षि वाल्मीकि ने। और रामचरितमानस की रचना गोस्वामी तुलसीदास ने किया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आज का अंतिम 100। भारतीय रिजर्व बैंक, बैंक ने एचडीएफसी बैंक के अगले मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दी है? 100 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि शशिधर जगदीशन को। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको बिहार दरोगा, बिहार दरोगा प्री यानी कि 2020, बिहार दरोगा प्री 2020, उसके बाद आपको Enforcement दरोगा जो कि प्री होने वाला है 6 दिसंबर को, उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है प्रैक्टिस सेट। आप लोग इसे अवश्य बनाएं क्योंकि जो क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है एकदम आपको सिलेबस के अनुसार दिया हुआ है। आप इसे अवश्य बनाएं और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका स्कोर इसमें कितना आ रहा है। और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे लाइक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।